हे गाइस, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं MBA course का फुल सिलेबस। जी हां, अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है या फिर अभी करने ही वाले हैं कुछ ही सालों में और एमबीए करने का प्लान है, एमबीए करने का बिल्कुल फिक्स कर लिया है कि सर हमें फ्यूचर में एमबीए तो करना ही करना है, आ, तो आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपको एमबीए करने से पहले ही आज के वीडियो के बाद आइडिया लग जाएगा कि एक्चुअल में एमबीए में पढ़ाया क्या जाता है, क्या आप डील कर पाओगे, कोप अप कर पाओगे, कितना हार्ड रहेगा, कितना इजी रहेगा, पूरा पर्दाफाश करने वाले हैं आज के वीडियो में। सिंपल सी भाषा में, बहुत ही सिंपल हिंदी में समझाने वाला हूं क्या पढ़ाया जाता है और MBA course से, MBA as a degree course से आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये इन्फॉर्म करता चलूं कि डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में एमबीए का कोर्स का करिकुलम डिफर हो सकता है और रहता भी है। सेकेंड ईयर में जब आप आ जाते हैं तो एक स्पेशलाइजेशन आप चूज करते हैं, उसके बेसिस पर सेकेंड ईयर से सब्जेक्ट चेंज हो जाते हैं। उसके बारे में भी पूरी डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले देखते हैं हम एमबीए करते वक्त या करने से पहले या हर यूनिवर्सिटी जो कोर सिलेबस को फॉलो करती है ना, मतलब जो कई ऐसी चीजें होती हैं जो चेंज नहीं होती है। किसी भी फील्ड से, कहीं से भी आप इंडिया से, अब्रॉड से आप एमबीए करिए, ये कोर्स में जो फिक्स चीजें होती है ना, जो सब्जेक्ट होते हैं, जो बेस होते हैं, फंडामेंटल्स होते हैं, वो सेम ही रहते हैं। सबसे पहले देखते हैं कोर सब्जेक्ट ऑफ एमबीए कि ये तो होने ही होने हैं अगर आप एमबीए करते हैं, किसी भी जगह से करिए, छोटे कॉलेज से, बहुत अच्छे कॉलेज से या एवरेज कॉलेज से, ये कोर सब्जेक्ट आपको मिलेंगे ही। स्टार्ट कर रहे हैं बच्चा हम अकाउंटिंग सब्जेक्ट से। अकाउंटिंग ये सिर्फ कॉमर्स फील्ड के लिए नहीं है। कई बच्चे बोलेंगे सर अकाउंटिंग तो हमने पढ़ी नहीं, कैसे मैनेज करेंगे। सबसे पहली बात तो एमबीए जब आप करते हैं तो आपको बिल्कुल फंडामेंटल लेवल से पढ़ाया जाता है। ये नहीं कि भैया आपने बीकॉम नहीं करी है, इलेवन ट्वेल्थ में कॉमर्स नहीं थी, हम तो हमें कोई उससे मतलब नहीं है, हम तो एडवांस लेवल से पढ़ाएंगे। नहीं, बीकॉम में भी जब अकाउंटिंग आएगी तो फंडामेंटल लेवल से ही आएगी और टीचर अच्छे होंगे। मैं एक्सपेक्ट करता हूं आप अच्छे कॉलेज से करेंगे तो ऑब्वियस सी चीज है अच्छे टीचर ही आपको मिलेंगे, तो वो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाते हैं। आप उनसे इंटरेक्ट करिए, आप उनसे पूछिए, एक्स्ट्रा टाइम में, पीरियड में आप उनसे जाके इंटरेक्ट करिए, या फिर अपने कॉमर्स रिलेटेड जो है कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चों को अपने फ्रेंड सर्किल में इन्वॉल्व करिए तो वो आपकी हेल्प कर देंगे। नहीं तो आप कोचिंग इंस्टीट्यूट तो कभी भी ज्वाइन कर ही सकते हैं। ठीक है बच्चा, अकाउंटिंग कोर सब्जेक्ट है। अकाउंटिंग से रिलेटेड देखिए टॉपिक यहाँ पर कॉस्ट अकाउंटिंग है, फंडामेंटल्स इन मैनेजरियल अकाउंटिंग भी आता है जिसको हम बिजनेस अकाउंटिंग बोलते हैं, कॉस्ट मैनेजमेंट है, टैक्स प्लानिंग है। अब देखिए बच्चा क्या है, अकाउंटिंग हमारा कोर सब्जेक्ट है, उससे रिलेट करके ना कई कई इंस्टीट्यूट में, कई कई कॉलेजेस में अलग अलग सब्जेक्ट भी होते हैं। मान के चलिए कॉस्ट मैनेजमेंट अलग ही आपका एक सब्जेक्ट बन जाएगा। मान के चलिए एमबीए के फर्स्ट सेम में आपके सिक्स छह सब्जेक्ट हैं, उसमें से एक सब्जेक्ट आपका कॉस्ट मैनेजमेंट भी हो सकता है, ऑडिटिंग भी हो सकता है अलग से subject, accounting and acquisition and merger भी आपका थर्ड सेम में, सेकंड सेम में एक सब्जेक्ट हो सकता है, लेकिन उसका बेस क्या रहेगा, कोर क्या रहेगा, अकाउंटिंग से रिलेट ही वो करेगा। ठीक है बच्चा। Problems in financial reporting, business strategy जैसे टॉपिक सब्जेक्ट आपको फेस करने पड़ते हैं अकाउंटिंग में। अब अकाउंटिंग क्या है, एट्टी परसेंट अकाउंटिंग है प्रैक्टिकल बेस्ड, नंबर्स वगैरह कैलकुलेशंस वगैरह है, तो ये आपको डील करना पड़ेगा। ट्वेंटी परसेंट थ्योरेटिकल नेचर भी है, जहां पर आपको हिस्ट्री वगैरह पढ़नी पड़ती है, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स वगैरह जो होते हैं उसके बारे में थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट भी रहता है आपका। तो एट्टी परसेंट के नियर अबाउट आपको अकाउंटिंग में प्रैक्टिकल चीजों से डील करना पड़ता है। ये भी मैं क्लियर करता चलूं क्योंकि कई बच्चों का अकाउंटिंग बहुत वीक होता है या मैथमेटिक्स बहुत वीक होता है। मैथमेटिक्स वीक है, अकाउंट्स और मैथमेटिक्स को कभी भी हम ना सिमिलर टर्म्स में डिफाइन नहीं कर सकते, दोनों ही कंप्लीटली डिफरेंट है। कई बच्चे ऐसे हैं जिनका मैथमेटिक्स वीक है लेकिन अकाउंटिंग में अच्छे हैं, राइट, ऐसे भी बच्चे दिखने को मिलते हैं मुझे, राइट। तो आप गैस नहीं कर सकते जब तक आप इसको पढ़ ना लें, समझ ना लें, और टीचर अच्छा होना बहुत ज्यादा रोल अदा करता है। हो सकता है आपकी मैथमेटिक्स इसलिए ही वीक हो क्योंकि टीचर आपको कभी भी अच्छा नहीं मिला। कमेंट करके जरूर बताना मुझे कि मैं ठीक बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ। अकाउंटिंग इसलिए भी आपकी वीक हो सकती है, उससे इतना डर इसलिए है कि कभी भी एक अच्छा फैकल्टी ने आपको नहीं पढ़ाया है। This might be a reason. ठीक है, चलिए moving on to the economics. Economics core subject है, किसी भी स्पेशलाइजेशन से आप अपना एमबीए कर लीजिए, इकोनॉमिक्स आपको मिलेगा। इकोनॉमिक्स में बिजनेस एनालिटिक्स है, मैनेजरियल इकोनॉमिक्स है, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है, जी हाँ, बिजनेस एनवायरनमेंट है, कॉर्पोरेट फाइनेंस है, इंटरनेशनल बिजनेस। अब यहां पर क्या है, सिक्सटी परसेंट प्रैक्टिकल रहता है हमारा इकोनॉमिक्स और फोर्टी परसेंट थ्योरेटिकल रहता है। ठीक है, प्रैक्टिकल में जैसे आपके स्टैट्स आ गया, स्टैट्स जानते हैं आप, पाई चार्ट्स वगैरह, डाटा बेसिस पे, डायग्राम बेसिस पे, चार्ट्स के बेसिस पे, ठीक है, इसके बेसिस पे आपको इंटरप्रिटेट करना पड़ता है डाटा। बिजनेस एनवायरनमेंट जैसा टॉपिक है जो कि थ्योरेटिकल है, कॉर्पोरेट फाइनेंस जैसा टॉपिक है जो कि प्रैक्टिकल है, तो ये सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं या डिवाइड कर सकते हैं। तो ये कोर टॉपिक है इकोनॉमिक्स के जो कि आपको पढ़ने को मिलेंगे। इलेवन ट्वेल्थ में नहीं भी थी, आई रिपीट, फिर भी आप मैनेज कर सकते हैं अगर आपने शुरुआती टाइम से रेगुलर रहे और अटेंटिव रहे टुवर्ड्स your study, आप मैनेज कर लेंगे। बहुत से बच्चे कर रहे हैं मैनेज, करते आ रहे हैं मैनेज, और आप भी उन बच्चों से बिल्कुल अलग नहीं हो। थोड़ी सी एफर्ट लगती है, आप इजीली कवर अप कर लेंगे, मैनेज कर लेंगे। इफ इन केस आपने इकोनॉमिक्स का बेस नहीं था, शुरुआती दौर में कभी इकोनॉमिक्स नहीं भी पढ़ी है, तब भी आप ऐसे बच्चे बन सकते हो जो इकोनॉमिक्स में टॉप करे। जी हाँ, ये रियलिटी है। फाइनेंस नाम से पता लग रहा है नाइंटी परसेंट या एटी परसेंट यहां पर भी हम इसका रेशियो मान सकते हैं, eighty percent practical, twenty percent theoretical. CSR ये थ्योरेटिकल नेचर का है, प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग प्रैक्टिकल है, tools of decision making fifty fifty, business law theoretical बोल सकते हो, corporate management, micro economics, operations management, ये कहीं ना कहीं financial aspect of a country को रिप्रेजेंट करते हैं कि कैसा पैसा जो है आपका, मनी जो है, इनफ्लो और आउटफ्लो जब भी होता है तो हम उसको कैसे ट्रैक कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, उसका बेस्ट पॉसिबल यूज कर सकते हैं, उससे रिलेटेड सारे ये टॉपिक आपको कवर करते हैं। मार्केटिंग की बात करेंगे, जैसे ही प्रोडक्ट बन जाता है उसको कैसे प्रमोट करना है, डिफरेंट डिफरेंट टूल्स है कंज्यूमर बिहेवियर के स्टडी करना है। 90% प्रैक्टिकल नहीं रहता है, ये थ्योरेटिकल ज्यादा है और 10% हम इसको प्रैक्टिकल के रूप में देखते हैं, राइट। तो यहां पर देखिए मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट है, बिजनेस एनवायरनमेंट के कॉन्सेप्ट है, ऑपरेशनल रिसर्च के कॉन्सेप्ट है, advertising management, cost management, consumer behaviour, retail management, industrial marketing. Core जो मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट है ज्यादातर वो थ्योरेटिकल नेचर के होते हैं। कुछ थोड़े बहुत स्टेटिस्टिक्स वगैरह को, क्योंकि देखिए ग्राफ चार्ट्स वगैरह को भी इंटरप्रिटेट करना आना चाहिए एक मार्केटर को, ताकि वो ट्रेंड एनालिसिस को इंटरप्रिटेट कर पाए, ट्रेंड को इंटरप्रिटेट कर पाए, राइट। अगर हम यूट्यूब वगैरह की बात करेंगे तो हमें भी एक स्टेट्स मिलता है, हमें भी एक कहीं ना कहीं एक स्टूडियो मिलता है जहां पर हम पूरे स्टेट्स पता लगता है कौन आपका वीडियो देख रहा है, कब देखता है, किस टॉपिक पे देखता है, कितना रेवेन्यू आप जनरेट करते हो। ऑल these fact वो पढ़ने आने चाहिए, वो इंटरप्रिटेट करने आने चाहिए। यस और नो? चलिए मार्केटिंग के बाद ऑपरेशनल रिसर्च भी हमारा कोर सब्जेक्ट है, कॉन्सेप्ट है। Operational research, business statistic, material management, project management, enterprise resource planning, financial accounting, supply chain, international logistic. अभी ऑपरेशंस है क्या? ऑपरेशंस है बच्चा डे टू डे लाइफ में जितने भी uh, एक डिसीजन लेता है एक एंटरप्राइज या फिर एक फर्म, वो सारे ऑपरेशंस में आते हैं, राइट। बिना ऑपरेशंस के, ऑपरेशंस होता है पूरा आपका, जब तक रॉ मटेरियल आता है वहां से जब तक वो फिनिश प्रोडक्ट नहीं बनता उसके बीच का जितना भी आपका प्रोसेस रहता है, जितने भी डिसीजन मेकिंग रहती है, जितने भी डिसीजन रहते हैं, वो सब ऑपरेशंस के अंदर में आते हैं। जैसे कि मटेरियल मैनेजमेंट हो गया, प्रोजेक्ट को मैनेज करना हो गया, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग हो गया, फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गया, सप्लाई चेन मैनेजमेंट हो गया, कहां से जा रहा है, किसके थ्रू जा रहा है, कहां पर जाना है, वो सारी चीजें आते हैं। इंटरनेशनल लॉजिस्टिक हो गया, अगर हम अपने डोमेस्टिक गुड्स को ग्लोबल लेवल पे सेंड कर रहे हैं तो वो सारी चीजें आती हैं ऑपरेशंस में, ठीक है। फिर एक टॉपिक आता है ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर, ये स्टाफ और एचआर से रिलेटेड आ जाता है, जैसे basics of management, HR administration, directorial behaviour, administrative economics, fundamental of financial management, research methodologies. तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन को अपने वर्कर्स का बिहेवियर पता होना चाहिए, अपने कॉम्पिटिटर्स का बिहेवियर पता होना चाहिए, ताकि वो फ्यूचर में अच्छा कर पाए या प्रेजेंट में भी बिजनेस एनवायरनमेंट को वो की नॉलेज एक्वायर कर पाए और अपने राइट डिसीजन ले पाए अपनी फर्म के लिए और अपने एम्प्लॉयज के लिए। Is that make sense? चलिए अब बात कर लेते हैं बच्चा स्पेशलाइजेशन की। ये थे कोर सब्जेक्ट जो कि आने ही आने हैं, आप किसी भी स्पेशलाइजेशन से अपना एमबीए करें। अब बात करते हैं स्पेशलाइजेशन कौन कौन सी ऑफर होती है आपको। देखिए यहां पर different different colleges different different specialisation offer करते हैं। 2025 से ज्यादा स्पेशलाइजेशन है, एचआर है, मार्केटिंग है, फाइनेंस है, एविएशन है, होटल मैनेजमेंट है, बिजनेस एनालिटिक्स है, आ, बहुत सारी हैं यार, बहुत सारी। आज के टाइम में तो बहुत सारी 25 प्लस जैसे मैंने बताया उतनी स्पेशलाइजेशन ऑफर करती है। बात यह आती है कि आपको किस में इंटरेस्ट है, उस स्पेशलाइजेशन से आपको अपना एमबीए करना है, ठीक है बच्चा।
बात करेंगे सबसे पहले स्पेशलाइजेशन जो है हमारी वो है HR management, human resource management. अब यहाँ पर सेकंड ईयर में जब आप स्पेशलाइजेशन चूज करते हैं तो उससे रिलेटेड सब्जेक्ट आपको फेस करने पड़ते हैं थर्ड और फोर्थ सेम में, या कई जगह थर्ड सेम के बाद आप चूज करते हैं लास्ट सेम के लिए अपना जो स्पेशलाइजेशन, तो वहां पर चेंजेस आ जाते हैं उससे रिलेटेड, मतलब जो आप स्पेशलाइजेशन चूज करते हैं उससे रिलेटेड सब्जेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। Say for example if you are choosing HR, तो यहाँ पर managerial economics, business environment, HR management, research methodology, business ethics, marketing management, ये सब ह्यूमन रिसोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक है, इकोनॉमिक्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स देख पा रहे हैं। अगर आप अकाउंटिंग चूज करते हैं तो यहाँ पर financial accounting, information technology, legal aspect of business, cost management, bank reconciliation statement. तो देखिए अगर आपका थ्योरेटिकल नेचर अच्छा है, अगर थ्योरेटिकली ज्यादा स्ट्रांग है आप, तो आपको ऐसी स्पेशलाइजेशन चूज करने हैं जहां पर थ्योरेटिकल चीजें ज्यादा हो, जैसे एचआर है, मार्केटिंग है, तो ऐसी चीजें। अगर आप फाइनेंशियली बहुत या फिर आपका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा स्ट्रांग है तो आप अकाउंटिंग या फिर फाइनेंस जैसे स्पेशलाइजेशन को चूज कर सकते हैं। अगर आप लॉजिस्टिक चूज करते हैं तो बच्चा यहाँ पर लॉजिस्टिक से जुड़े शिपिंग वगैरह, कस्टम प्रोसीजर वगैरह, ware housing, inventory, liner trade वगैरह आपको पढ़ाया जाएगा। मार्केटिंग मैनेजमेंट चूज करेंगे तो उससे रिलेटेड आपको managerial economic, financial management, statistic, market decision making, profit for marketing for non profit वगैरह, तो ये सारे आपको एस्पेक्ट देखने पड़ते हैं। अगर आप जो भी स्पेशलाइजेशन चूज करते हैं उससे रिलेटेड ही आपको सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं मेजोरिटी ऑफ the time. ठीक है, फाइनेंस चूज करते हैं तो देख सकते हैं आप फाइनेंस से रिलेटेड आपको स्पेशलाइजेशन वगैरह, financial management, managerial economic, commercial banking, corporate taxation, Indian accounting standard वगैरह चूज करना पड़ता है। एक इंपॉर्टेंट बात मैं कहने जा रहा हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा। इफ इन केस आप फाइनेंस से कर लेते हैं अपना एमबीए, तो ऐसा कतई ही नहीं पॉसिबल है या ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि आप एमबीए फाइनेंस वाला बंदा मार्केटिंग जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकता या एमबीए फाइनेंस वाला बंदा एचआर के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। You are free to apply anywhere. बस प्रेफरेंस वहां पर उन लोगों को ज्यादा मिल जाती है। मान के चलिए एचआर की कोई वैकेंसी है तो ऑब्वियस चीज है पहले वो उन बंदों को देखेंगे जिन्होंने अपना एमबीए फाइनेंस या एचआर से करा है, एचआर पोजीशन के लिए। फाइनेंस वाले पोजीशंस अगर रिक्वायर्ड है तो फाइनेंस वाले बंदों को ज्यादा प्रेफरेंस मिलेगी, लेकिन ऐसा कहीं पर भी नहीं लिखा है कि आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप में वो रेलेवेंट नॉलेज है, स्किल सेट है, कम्युनिकेशन स्किल है, तो आपकी जॉब लग जाएगी एचआर से पहले। कभी-कभी ये भी होता है कि एचआर की जॉब के लिए एचआर भी गया है, फाइनेंस वाला भी गया है, लेकिन फाइनेंस वाले ने ज्यादा अच्छा परफॉर्म करा है इंटरव्यू में, इसकी उसकी जॉब लग चुकी है। कंप्लीटली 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 ये पॉसिबल है। Is that make sense? Clear हो पा रहा है? हेल्थ केयर मैनेजमेंट से अगर आप करते हैं तो उससे रिलेटेड आपको टॉपिक्स यहां पर देखने को मिलते हैं। तो चूज योर स्पेशलाइजेशन केयरफुली, इसके ऊपर मेरे ढेरों वीडियो हैं जो कि आप देख सकते हैं। MBA specialisation by Sunil Adhikari डालेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जो कि आपकी बहुत मदद करेंगे एक राइट स्पेशलाइजेशन अपने लिए चूज करने के लिए। वो पा रहा है बच्चों क्लियर? और इफ इन केस आप एक बिल्कुल न्यूबी हैं, मतलब न्यूबी इन द सेंस है अभी इलेवन ट्वेल्थ में हैं या फिर अपना ग्रेजुएशन अभी कर ही रहे हैं आप और एमबीए से रिलेटेड कुछ भी नॉलेज नहीं है और चाहते हैं एक ही जगह सारी आपको नॉलेज मिल जाए, तो उसके लिए आप मेरी वीडियो ई बुक है एमबीए के ऊपर, एमबीए के ऊपर वीडियो ई बुक है मेरी, डिस्क्रिप्शन में आपको कहीं ना कहीं उसका लिंक मिल जाएगा, वो जरूर चेकआउट करिएगा, डाउनलोड करिएगा, उसको देखिएगा, पढ़िएगा। देखिएगा पढ़िएगा मतलब कि उसमें टेक्स्ट फॉर्मेट में भी है और हर टॉपिक के बाद मेरे वीडियोस भी हैं आपको अच्छी तरह समझाने के लिए उस टॉपिक को। अगर आप वो वीडियो ई बुक डाउनलोड कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, अच्छे से सारे वीडियोस देख लेते हैं, तो आपको एक एक चीज पता लग जाएगी कि एमबीए कैसे करना है, कैसे होता है, कहाँ से करना है, कौन से कॉलेजेस से करना है, कौन से एंट्रेंस देना है। एक कॉलेज में जो टीचर पढ़ा रहा है ना, प्रोफेसर पढ़ा रहा है, असिस्टेंट प्रोफेसर पढ़ा रहा है, उतनी ही रेलेवेंट नॉलेज आपको मिल जाएगी एमबीए करने के लिए जितनी उस पर्टिकुलर पर्सन को है। तो इतनी पावरफुल वो हमारा प्रोडक्ट है, एमबीए की वीडियो ई बुक है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। Totally it's up to you, अगर आप सीरियस हैं एमबीए को लेकर और डेफिनेटली करना ही करना है तो मेरे अकॉर्डिंग उससे बेस्ट आपके लिए आ, खुद को देने के लिए गिफ्ट नहीं हो सकता या नॉलेज एक्वायर करने के लिए कोई सोर्स नहीं हो सकता। फाइनल चॉइस आपके ऊपर है। उम्मीद कर रहा हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इससे जुड़े कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ऐसे ही फ्यूचर में भी वीडियो आते रहेंगे, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कैरियर को राइट डायरेक्शन में मोड़ने के लिए या फिर सही डिसीजन लेने में ये चैनल आपकी बहुत मदद करने वाला है फ्यूचर में भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.